नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं बात करने जा रहा हूँ गुलाबबास के फ़ायदे के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसको गुलाबबास या गुलबसा के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। और ये जो पौधा है ना, ये सब जगह मिल जाता है, गमलों में लगाया जाता है आसानी से, घर आंगन में लगा सकते हैं और मंदिरों में लगता है ये। इसका नाम गुलाबबास है। गुलाबबास कई प्रकार का होता है, जिसमें से पीले फूल आते हैं, लाल फूल आते हैं, सफ़ेद फूल भी आते हैं। तो गुलाबबास के मैं फ़ायदे बताऊंगा, उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें ताकि जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो दोस्तों, ये जो गुलाबबास का पौधा है, इनकी पत्तियां जो ये आप देख रहे हैं ना, इनकी पत्तियों को आप तोड़ लें और पत्तियों को तोड़ करके अगर आप अपने दांतों से चबाते हैं तो दो फ़ायदे होते हैं। एक तो दांतों से चबाने से ये आपके दांतों को मजबूत करता है और दांतों में जो दर्द हो रहा है या दांतों में जो सड़न पैदा हो गई है या फिर दांतों में जो पस निकल रहा है या फिर कीड़े लग गए हैं, ऐसे में ये आपके समस्त प्रकार की बीमारियों को दूर करता है। और मुँह के छाले जो ज़्यादा परेशान करते हैं तो मुँह के छालों को भी दूर करता है। दोस्तों, गुलाबबास बहुत अच्छा औषधि है, बहुत ज़्यादा लाभकारी है। और साथ ही साथ गुलाबबास के जो पत्ते हैं ना, इन पत्तों को अगर आप पेस्ट बना करके और उसमें थोड़ी हल्दी मिला करके अगर आप लगाते हैं तो ये आपके चेहरे में होने वाले दाग धब्बे को ये दूर करता है। दोस्तों, पेनिस की समस्या, उत्तेजना की कमी, जोश की कमी, तनाव की कमी अगर है उसमें, या फिर सिगरेट डिस्चार्ज होते हैं, मास्टरबेशन करते हैं, जो नाइटफॉल के शिकार हैं, वीर्यपात या वीर्य दोष होता है, ऐसी समस्या में गुलाबबास का प्रयोग बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कैसे प्रयोग करेंगे, कैसे लाभ उठाएंगे, वो आज आपको बताऊंगा मैं। तो दोस्तों, आप ले लें इस गुलाबबास की जड़, इस पौधे को उखाड़ेंगे तो उसमें जड़ निकलेगी, तो जड़ ले लें। जड़ को ले करके साथ में आप जितनी मात्रा में गुलाबबास की जड़ लेते हैं उतनी मात्रा में अकरकरा ले लें और ले करके एक पेस्ट बना लें और फिर अपने पेनिस के अगले हिस्से को छोड़ करके आप लेपन करें अपने पेनिस पर और पान का पत्ता या फिर धतूरे का पत्ता बांध करके सो जाएं। तो ऐसे रेगुलर करते हैं कुछ दिन तक तो ज़रूर पेनिस की जो समस्याएं हैं, जो गड़बड़ी है, वो ख़त्म हो जाएगी और तनाव, जोश, उत्तेजना भरपूर होगी। दोस्तों, बहुत ही पावरफुल, बहुत ही लाभकारी है ये गुलाबबास का पौधा और आप भी इसके इस्तेमाल करके लाभ पाइएगा। जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों, ये गुलाबबास का पौधा आपने पहचान कर लिया है, ये बहुत लाभकारी है, बहुत गुणकारी है। इसको उखाड़ के ना फेंकें, लगाना सीखें। धन्यवाद।